क्वेश्चन है बिहार बोर्ड के द्वारा जो आज एग्जाम लिया गया है, यही वही क्वेश्चन है।
चैलेंज करता हूँ कि मेरे सारे क्वेश्चन लड़ जाएंगे या यहीं से आएंगे।
नमस्ते, फिर पहुंच चुके हैं दरभंगा के जाने माने शिक्षक Khan sir, Arya Khan sir के पास। और आज का कारण है, आज कोई क्वेश्चन पे बात नहीं करेंगे क्योंकि आज क्वेश्चन सर लेके आए हैं। और ये जो क्वेश्चन है बिहार बोर्ड के द्वारा जो आज एग्जाम लिया गया है, यही वही क्वेश्चन है। और आज से 10 दिन पहले सर के साथ इंटरव्यू किए थे। मैं आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको उस वीडियो का लिंक दे दूंगा। वहां पे सर क्वेश्चन बताए थे, गर्दा क्वेश्चन मिला है वहां से। सर कितना खुशी हो रहा है?
आप बच्चों का जब एग्ज़ाम अच्छा जाता है तो खुशी बहुत होती है। देखिए, हम एक बहुत जिम्मेदार टीचर हैं इस शहर के, तो जब हम लोग क्वेश्चन गेस करते हैं तो कोई इस तरह की बात नहीं करते हैं कि हाँ मैं चैलेंज करता हूँ कि मेरे सारे क्वेश्चन लड़ जाएंगे या यहीं से आएंगे। बट हाँ, इतने सालों का जो टीचिंग अनुभव है और एक आप कह सकते हैं कि ऊपर वाले का, सरस्वती जी का एक स्पेशल आशीर्वाद है मेरे ऊपर कि जो गेस करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। मुझे याद है विकास जी, आज से दस दिन पहले आप आए थे और आपने कहा था कि सर आप टू the point बताइए, सिर्फ वो क्वेश्चंस बताइए, कहाँ कहाँ से लॉन्ग टाइप आ सकते हैं, कहाँ कहाँ से शॉर्ट शॉर्ट टाइप आ सकते हैं, ऑब्जेक्टिव की क्या संभावनाएं हैं। तो मैंने आपको क्वेश्चन का नाम लेकर के बताया था कि ये ये क्वेश्चंस अगर बच्चे पढ़ के जाएं तो यही एग्जाम में आने की संभावनाएं हैं। और आज आ, जब बिहार बोर्ड का Physics का एग्ज़ाम हुआ, जब क्वेश्चन मेरे सामने आया तो मुझे वो इंटरव्यू <laughs> याद आ रहा था और आ, निश्चित रूप से एक आंतरिक मन में काफ़ी जो यात्री मन है इंसान का, वो तो कहीं ना कहीं खुश होता है, तो बहुत खुशी लग रही है।
मुझे बताते हुए खुशी इस बात का हो रही है कि Student Junction पहला यूट्यूब चैनल है जिसपे सर क्वेश्चन के साथ बोले थे ये क्वेश्चन आएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपके चैनल पे ही, मैं जल्दी किसी चैनल पे इंटरव्यू नहीं देता, बट आप आए और आपने शायद यही कंडीशन लगाया था कि सर मुझे आपका इंटरव्यू इसलिए करना है कि बच्चे जो लास्ट टाइम में जो गेस पढ़ते हैं दिक्कत हो जाता है, तो कुछ ऐसे क्वेश्चन बता दिए जो आ जाएं, तो काफ़ी रिस्की था मेरे लिए, बट मैंने बताया था और ऊपर वाले के करम से, कृपा से सब अच्छा रहा।
खुशी दिख रहा है सर।
बच्चों का रिजल्ट अपने यहाँ से हर साल जो 400 प्लस बच्चे बहुत होते हैं, देखिए अपने यहाँ से जल्दी सेकंड भी नहीं करते बच्चे, फर्स्ट डिवीजन तो होते हैं, बट पता नहीं हम लोग ज़्यादा इस चीज़ को प्रोपोगेट नहीं कर पाते। हमेशा हम लोग यहाँ से 35-40 बच्चे 400 प्लस होते हैं। कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जिनका 390 से 400 के बीच में मेरे यहाँ 40-50 बच्चे आ जाते हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सारे पेपर को अच्छा करो। Physics बहुत स्टैंडर्ड पेपर है, इस बार भी जो Physics पूछे गए हैं इजी टू मॉडरेट क्वेश्चन था और हर टॉपिक को Physics का टच किया गया था।
सर बच्चे अभी भी जो है ना भ्रम में आ जाते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
आ, नहीं, जो बच्चे भरम में आते हैं उनको आप नहीं बदल सकते। बच्चों की कैटेगरी है, दरभंगा शहर में तीन तरह के बच्चे होते हैं। 80% भीड़ जो है वो बिलो द एवरेज बच्चों की है, आप उसे नहीं समझा सकते। जो हम लोग के पास जो 15-20% बच्चे होते हैं बड़े सीरियस होते हैं, और जो 5% जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं वो शायद दरभंगा में टिकते भी नहीं है, वो कोटा वगैरह दिल्ली वगैरह चले जाते हैं। तो उन बच्चों के लिए संदेश है जो अपने किसी भी इंस्टीट्यूट पर आंख मूंद के भरोसा करते हैं, अगर आपके टीचर कहते हैं गेस लड़ा तो आप उनके गेस पेपर को मंगवाइए, डायरेक्ट उनके बात पर मत जाइए, आप उनके पहले गेस पेपर को दिखाइए और बोलिए सर को कि बताइए कौन सा क्वेश्चन नंबर कौन कौन सा लड़ा, आप पहले प्रूव्ड करें। पहले लॉन्ग टाइप, शॉर्ट पे जाना ही नहीं है, पहले लॉन्ग टाइप लड़ा कि नहीं लड़ा, फिर शॉर्ट टाइप लड़ा कि नहीं लड़ा। अगर आपके टीचर ये बताने में सफल हैं तभी माना जाए कि उनका गेस लड़ा वरना नहीं लड़ा।
बच्चे अब जो नए बच्चे हैं, जो अभी ट्वेल्थ मूविंग बच्चे हैं, उनके लिए क्या संदेश?
स्वागत है आपका एकेडमी ऑफ Physics में। इससे बेहतरीन गेस, और हम लोग तो गेस के साथ साथ देखिए बच्चों को बहुत ईमानदारी से पढ़ाते हैं, टू द पॉइंट. और हम ये कभी कहेंगे भी नहीं कि कॉपी से क्वेश्चन आते हैं, गेस कर दीजिए, बिहार बोर्ड बहुत हाई लेवल नहीं होता है, वहां से क्वेश्चन आ जाते हैं। हम लोग की कॉपी से नीट और आईआईटी में क्वेश्चन आते हैं।
ये बहुत अच्छी बात है सर, कहा कि जेईई मेंस और नीट के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, और ये तो फिलहाल बोर्ड
और आपको एक बात मैं और बता दूं, एकेडमी ऑफ Physics आप पता कर लें, इंडिविजुअल कोचिंग ये सिंगल संस्था जो हर साल यहाँ से एक या दो मेडिकल, एक या दो आईआईटी, हर साल एक कम से कम मेडिकल के रिजल्ट्स हो ही रहे हैं। आपके पीछे भी ये पोस्टर लगा हुआ है, ये दो साल पहले का एक साथ चार पांच बच्चों ने मेडिकल निकाला था, शहर के बहुत बड़े डॉक्टर, एक ट्रक ड्राइवर का बेटा, इस तरह तो ये, ये सब नवरत्न है, ये सब हमारे यहाँ के रत्न हैं जिन पर हम लोग प्राउड महसूस करते हैं।
कैसे कर लेते हैं सर?
बहुत मेहनत करना पड़ता है, बच्चों को बहुत मोटिवेट करना पड़ता है, बहुत समझाना पड़ता है उनको, उनको बताना पड़ता है कि माँ बाप की क्या उम्मीदें हैं। देखिए एक बात समझिए विकास जी, मैं आपके मन से एक बात बोलना चाहता हूँ। हम लोग सब लोग लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हैं। कई के माँ बाप तो दाना बेच के अपने बच्चों को दरभंगा में पढ़ाने भेजते हैं, है ना। अनाज के सीजन में अनाज बिकता है, धान गेहूं चावल, तो बच्चों को लॉज का पैसा दिया जाता है। बच्चे यहाँ लॉज में क्या कर रहे हैं? टाइम पास कर रहे हैं, घूम रहे हैं, सिर्फ खाना बना रहे हैं, खा रहे हैं, कपड़े पहन रहे हैं और घूम रहे हैं। उन्हें कोई फिक्र नहीं उनके माँ बाप पे क्या बीत रही है। वो अपने माँ बाप के सपनों को जला रहे हैं, भाई बहन के सपनों को जला रहे हैं, अपने सपनों को तोड़ रहे हैं, अपनी नस्लों के सपनों को जला रहे हैं। तो प्लीज आप दरभंगा से भी मेडिकल आईआईटी कर सकते हैं, तो क्यों नहीं ईमानदारी से दो साल पढ़ा जाए। तो उन बच्चों के लिए जो इस बार आ रहे हैं ट्वेल्थ में, उनके लिए संदेश है कि स्वागत है सबका, और ईमानदारी से सिर्फ बोर्ड के लिए नहीं पढ़ना है। आपने उन टीचरों से बात कीजिए कि क्या आपके यहाँ से आईआईटी का रिजल्ट होता है, अभी जेईई मेन का रिजल्ट चल रहा है, एग्जाम चल रहा है, क्या आपके यहाँ से नीट, अगर नीट है तो कितने बच्चे का आपके यहाँ से नीट का रिजल्ट हो रहा है, कितने बच्चे का आपके यहाँ से आईआईटी का रिजल्ट हो रहा है। तो ये क्वेश्चन है, ये कोई पूछने वाला नहीं। जिसको देखिए बोर्ड बोर्ड बोर्ड, बोर्ड के बाद पूरी जिंदगी पड़ी, बोर्ड के बाद बच्चों को क्या करना है। आप गौर करते हैं विकास जी, आप तो studentjunction चैनल पर हैं, आप स्टूडेंट के बीच में ही आपका समय बीतता है। दरभंगा से क्यों नहीं बीस पच्चीस मेडिकल, बीस पच्चीस आईआईटी होता है?
कभी देख रहे हैं? नहीं देख रहे हैं। क्यों? सारे बच्चे पढ़ने में खराब हैं? बिल्कुल नहीं, गाइडलाइन खराब है।
नहीं नहीं,
मैं टीचर होते हुए मैं एक्सेप्ट करता हूं कि शायद मैं सही से गाइड नहीं करता हूं, इसलिए मेरे बच्चे खराब हो रहे हैं। मैं बच्चों पे कभी दोष नहीं दे सकता कि बच्चों बच्चे खराब इसलिए रिजल्ट नहीं होता। टीचर को पहले अपने अंदर झांकना पड़ेगा, मैथ्स के टीचर को, केमिस्ट्री के, बायो के, Physics के, सबके, कि आखिर हम में क्या कमियां हैं। अगर हर टीचर अपना बेस्ट देने लगे तो दरभंगा आईआईटी और मेडिकल की फैक्ट्री हो जाएगा।
चलिए इसी शब्दों के साथ दरभंगा मेडिकल और जेई के फैक्ट्री, इसका हम उम्मीद करते हैं और हम विश्वास के साथ कहते हैं कि आने वाले टाइम पे सिर्फ इसी इंस्टीट्यूट से नहीं और भी जो, जो भी इंस्टीट्यूट दरभंगा में चलते हैं, चाहे हमारे मिथिला में चलते हैं, वहाँ से जेई और नीट के फैक्ट्री के नाम से जाना जाए। उम्मीद करते हैं कि सारा जानकारी सही लगा होगा। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं, पेज को फॉलो कर लीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी से मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।